हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल RD DESIGN में। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं एक new ground floor house plan जिसका प्लॉट साइज है तीस फीट बाई पैंतालीस फीट। तीस फीट बाई पैंतालीस फीट के इस house plan को West face बनाया है, जो कि two B H K with car parking का ग्राउंड फ्लोर house plan है। इस house plan को हज़ार स्क्वायर फीट एरिया के अंदर DESIGN किया है। बाकी अपना जो एरिया बचा है वो है फ्रंट और बैक साइड में ओपन एरिया, क्योंकि अपने इस West face के प्लॉट के थ्री साइड अदर प्रॉपर्टी है। आगे वीडियो में बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल RD DESIGN पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए हम देखते हैं इस West face house plan की डिटेल। अपने इस हाउस के वेस्ट में रोड है, यह अपना मेन गेट, यहाँ से हम एंटर करते हैं। फ्रंट में यहाँ पे ओपन स्पेस रखा है जिसमें आप गार्डन बना सकते हैं। आज के इस house plan में एंट्रेंस के लिए हमारे पास टू ऑप्शन है। फर्स्ट है अपना कार पोर्च से, सेकंड है अपना स्टेयरकेस के पास से। जैसे ही हम ओपन एरिया से आगे आते हैं तो यहाँ पे DESIGN किया है कार पोर्च, जिसका साइज है आठ फीट साढ़े चार इंची बाई चौदह फीट नौ इंची। यहाँ पे ये डोर है जिससे हम अपने लिविंग हॉल में आ सकते हैं। अभी हम देखते हैं एंट्रेंस का सेकंड ऑप्शन, जो है अपना फ्रंट में स्टेयरकेस के पास से। यहाँ पे ये पैसेज है और यहाँ पर स्टेयरकेस DESIGN किया है जहाँ से हम अपने सेकंड फ्लोर पर एंटर कर सकते हैं। स्टेयरकेस को इस house plan में as a rent purpose separate design किया है। यहाँ से हम अपने लिविंग हॉल में एंटर करते हैं। लिविंग हॉल का डिटेल देखने से पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे ये बेडरूम बनाया है जिसका साइज रखा है ग्यारह फीट छः इंची बाई दस फीट तीन इंची। इसमें रोशनी के लिए फ्रंट साइड में ये विंडो रखा है। सामान स्टोरेज के लिए इस बेडरूम में यहाँ पे वार्डरोब बनाया है वॉल के अंदर सेपरेट। इस बेडरूम में यहाँ पे अटैच टॉयलेट है जिसका डायमेंशन पाँच फीट डेढ़ इंची बाई पाँच फीट है और यहाँ पे ये ओटीएस रखा है। इस ओटीएस में अटैच टॉयलेट और कॉमन टॉयलेट का वेंटिलेशन दिया है, क्योंकि अपने साउथ साइड में अदर प्रॉपर्टी है तो इस तरफ हम वेंटिलेशन दे नहीं सकते। अभी हम देखते हैं अपने लिविंग हॉल की डिटेल। लिविंग हॉल का साइज है सोलह फीट तीन इंची बाई ग्यारह फीट नौ इंची। इसमें यहाँ पे बैठक का ऑप्शन रखा है। रोशनी के लिए यहाँ पे ये बिग विंडो रखा है और यहाँ पे आप जो ये ओटीएस देख रहे हैं ये है ओपन एरिया।
इस ओपन एरिया के अंदर बेडरूम और हॉल का वेंटिलेशन रखा है। हॉल के पास में ही यहाँ पे कॉमन टॉयलेट है, जिसका साइज़ है सात फीट साढ़े सात इंची बाई पाँच फीट। लिविंग हॉल से हम एंटर करते हैं अपने किचन में। यहाँ पर किचन बनाया है। किचन का साइज़ है ग्यारह फीट छः इंची बाई छः फीट साढ़े चार इंची। किचन में यहाँ पे वर्किंग प्लेटफॉर्म है। रोशनी के लिए बैक साइड में यहाँ पे विंडो रखा है और यहाँ पे सामान स्टोरेज के लिए वार्डरोब बनाया है। यहाँ पे ये किचन स्टोर है। इसके बाद में हम देखते हैं यहाँ पर पूजा घर बनाया है, जिसका साइज़ है चार फीट तीन इंची बाई तीन फीट तीन इंची। इसके आगे हम डिस्कस करते हैं अपने बेडरूम की डिटेल। इस बेडरूम के साइज़ की बात करें तो इसका साइज़ है बारह फीट बाई दस फीट। इसमें रोशनी के लिए एक विंडो यहाँ पे ओटीएस की तरफ़ रखा है और दूसरा विंडो बैक साइड में यानी कि ईस्ट साइड में ओपन एरिया की तरफ़ दिया है। इसमें भी यहाँ पे वार्डरोब बनाया है। इस बेडरूम में यहाँ पे सेकंड डोर है जिससे हम अपने बैक साइड में जो ओपन एरिया रखा है इधर आ सकते हैं। सो गाइज़, आज के वीडियो में मैंने आपके साथ में शेयर किया है तीस फीट बाई पैंतालीस फीट का west face two B H K with car parking का ग्राउंड फ्लोर house plan. उम्मीद करती हूँ कि आपको ये house plan अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक्स।